कि नमस्कार मैं ब्रिज मौन सूरी स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में आज आप एक दीपक जला दे मा की खेतरी के पास और वो जलता रहे जलता रहेगा तो आपको बहुत लाब होगा पूरी रात यदी जलेगा तो और अधिक लाब होगा और सुबह आपने कंजक पूजन करनी है कन्याओं का पूजन करना है तो आप उसी दीपक को इस्तेमाल करेंगे यानि उसी जोध को इस्तेमाल करेंगे देसीगी की वो जोध ह होनी चाहिए उसको आप जिला दें बहुत अधिक लाब आपको मिलने वाला है बहुत अधिक आप सोच भी नहीं सकते कि ये जो दीपक कितना लंबा चल के आएगा वो कितनी शक्तियां आपको देगा जैसा मैंने आपको बताया था कि कन्याओं के पाउं दो ये दागा बांद दिए फिर तिलक कीजिए फिर उनका मूं मिठा करवाईए और इसी दीपक को इस्तेमाल कीजिए आपको बहुत अधिक लाब मिलेगा नवरात्रों के दिन हैं मां की शक्तियां धर्ती की तरफ पर वाहित होती है और मां आपको सदैव अशीश दिया करती है तो एक बार फिर समझ लीजिए कि रात के समय आप एक दीपक जलता रहे सुबह तक सुबह जब कन्या पूजन करनी है फिर जलता रहे बीच बीच में गी डाल सकते हैं तेसी गी का होना चाहिए जब कंजिक आप कन्याओं का पूजन कर लेंगे तब गी मत डालिए अपने अपस्त हो जाएग तो यह आपको विशेश शक्ति देगा उस दीपक की तरफ देकर मनव कामना कीजिए जो भी आपकी कामना है वो मां से कीजिए आपको बहुत शक्ति मिलेगी देखिए आप लोगों से मेरा विशेश एक नाता है क्योंकि आप मेरे वीडियो देखते हैं तो मैं आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी कुछ लाने की प्रेतन करता हूं अब मैं आपको कहूं जंगलों में चले जाए ये तपस्या कीजिए तो पॉसिबल नहीं है इसलिए आपके निवास पर रहकर छोटी छोटी टोटके करके आपको लाव मिलता रहे यहीं मेरा प्रयास होता है अब नवरातरों में आप दीपक नहीं भी जलाएंगे तो कोई बात नहीं होगा कुछ लेकिन यदि जला देंगे तो बहुत कुछ हो जाएगा नहीं जलाने से कुछ नहीं होगा जलाने से बहुत कुछ हो जाएगा मैं यह नहीं कहते हैं कि आप जलाएंगे उसी समय आपकी करोडर पे की लोटरी निकलाएगा ऐसा नहीं होता रास्ते खुलने शुरू हो जाते हैं जो कस्ट आने होते हैं वो रुक जाते हैं तो इससे फिर दिरे दिरे जब हम ऐसे कारे करते रहते हैं तो हम तेजी से लाप की तरफ बढ़ने लगते हैं तो इसलिए ये टोटके आपको करते रहना चाहिए इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए मैं ब्रिज मौन सूरी आपसे इजाज़त चाहता हूँ यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं एक बार ही करना होता है तो हमारे वीडियो की नोटिफकेशन आपको लगातार मिलती रहती है यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो वटसेप पर कर सकते हैं परन्तु जवाब आपको पांच ये छे दिन के बाद ही मिलेगा यदि आप जनम पत्री दिखाना चाहते हैं तो आप वटसेप पर पूछ सकते हैं इसके लिए हम फीस लेते हैं जो हम गरीबों के कारियों में इस्तेमाल करते हैं द्यान रखिएगा कि जब आप जनम पत्री भीजते हैं तो हम देखते हैं यदि उसमें कोई योग है तो समय लग जाता है यदि योग नहीं है तो फिर इमिजेटली उसका हम आपको बता देते हैं प्रन्तु यदि योग है तो अच्छे डंग से देखकर ही बताते हैं प्रन्तु जनम पत्री देखने में चारें पांच दिन लग जाते हैं और उसके बाद फिर आपको बताया जाता है यदि उसमें योग है तो समय लगेगा ये आपको नोटिफकेशन बेज दी जाती है कि समय लगेगा आप जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे ग्रह होते हैं आप ये भी जानते हैं कि हमारी जनम पत्री में बहुत सरे योग होते हैं आपने देखा होगा बहुत सारे लोग विदेश में जाकर भी सेट नहीं हो पाते हैं, बहुत सारे लोगों को बच्चा नहीं होता है, बहुत सारे लोगों को काम नहीं चलता है, बहुत सारे लोगों को करजा रहता है, रोगी रहता है, क्यों रहते हैं, इन सब का समादान हमा आप ये वीडियो और दिक सदिक शेयर करेंगे क्योंकि जितने लोग इसको देखेंगे उसका लाब आपको भी मिलेगा तो मुझे इजाज़त दीजिए नमस्कार खुश रहिए और अपना द्यान रखिए